अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Rushda's kitchen. आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद करते हैं अल्लाह के फजल करम से आप सब लोग खैरियत से ही होंगे। आज फिर नई रेसिपी के साथ हाजिर है। हम यहाँ पे सूजी का हलवा यानी कि रवे का हलवा बनाएंगे। ये क्विक एंड easy recipe है, खाने में बहुत ही डिलीशियस बनता है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट, आप हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अब हम रेसिपी की तरफ चलते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक कप भर के सूजी यानी कि रवा ले लिए हैं, दो पीस हमने दालचीनी के लिए लिए हैं, हाफ कप शुगर यानी कि आधा कप हमने शक्कर ले लिए हैं, वन पिंच हमने सैफरान यानी कि ज़ाफ़रान ले लिए हैं, वन पिंच नमक ले लिए हैं, हाफ टी स्पून हरी इलायची की पाउडर, आधा कप हमने मावा यानी कि सौ ग्राम है ये, जो फीका वाला मावा होता है वो है ये, दो से तीन टेबल स्पून भर के किशमिश ले लिए यानी कि रेजिन्स, आधा कप से थोड़ा ज़्यादा हमने देसी घी ले लिए है, आधा कप हमने बादाम और पिस्ते को छिलके निकाल के इसे कट करके रख दिए थे, आधा लीटर हमने अमूल मिल्क ले लिए, आप कोई भी मिल्क ले सकते हैं, एक बनाना यानी कि केला ले लिए है। सारी हमारी तैयारी हो गई है। अब हम बनाना स्टार्ट कर लेंगे। हमने एक कढ़ाई रख दी है, अब इसमें देसी घी डाल देंगे जो हमने निकाल के रख दिए थे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर लेंगे, अब इसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे। अब इसमें दालचीनी के पीस और रवा डाल देंगे जो हमने निकाल के रख दिए थे। अब हम इसे कंटिन्यूसली अच्छे से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम रख दिए, ज़्यादा हाई नहीं रखना है। हाई रखेंगे तो आधा जल जाएगा और आधा कच्चा रह जाएगा। इसके लिए हम मीडियम फ्लेम पे इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए अच्छे से रवे को भून लेंगे जब तक कि इसका अच्छे से लाइट गोल्डन कलर नहीं होता। हम इसी तरह से चलाते रहेंगे। हमने इसे पाँच मिनट इसी तरह से अच्छे से भून लिए हैं। अब इसका कलर हल्का सा चेंज हो गया, आप देख सकते हैं। और थोड़ा हम कर लेंगे। जैसे जैसे हम इसे फ्राई कर लेंगे इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं पतली हो जाएंगी क्योंकि हमने घी थोड़ा ज़्यादा डाल दिए हैं। ज़्यादा घी से ही ये मज़े का बनता है। अब इसे अच्छे से हमने भून लिए, बस हल्के से लाइट गोल्डन में आ गया है। अब उसमें बादाम और पिस्ता जो हमने कट करके रख दिए थे वो डाल दें, क्योंकि हमने इसे भुने नहीं थे बादाम पिस्ते को। रवे के साथ ये थोड़ी देर भून जाएगा। इसे और थोड़ा भून लेंगे ताकि रवा भी अच्छे से और थोड़ा कलर चेंज करेगा और बादाम पिस्ता भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा। अब सारी चीज़ें अच्छे से भून गई है, आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया। हमने अब इसमें किशमिश डाल दिए। अब हम इसमें दूध डाल देंगे जो हमने निकाल के रख दिए थे। पूरा आधा लीटर हमने डाल दिए हैं। गैस की फ्लेम को अब हाई कर लेंगे। अब इसमें हमने जो सैफरान, इलायची की पाउडर और नमक निकाल के रख दिए थे वो डाल देंगे। अब गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे, इसे इसी छोड़ देंगे जब तक ये अच्छे से थोड़ा ड्राई हो जाएगा। अब हमने जो बनाना निकाल के रख दिए थे उसे अच्छे से हम मैश कर लेंगे इस तरीके से।
ये जितने अच्छे से मैश हो जाएगा, उसका फ्लेवर उतना अच्छे से इसमें रवे में आ जाएगा। अब हमने इसे अच्छे से मैश कर लिया, आप देख सकते हैं पूरा मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें रवा भी हमारा सूख गया है, उसमें शक्कर डाल देंगे। पूरी शक्कर हमने नहीं डाले हैं, पाव कप डाले हैं, यानी कि वन फोर्थ कप। अब हमने जो बनाना मिक्स किए थे वो डाल देंगे। शक्कर बनाना साथ में हम डाल दिए, अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे टेस्ट कर लिए, शक्कर की हमें ज़रूरत नहीं है, वन फोर्थ कप ही शक्कर लगी है। अब गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दिए। अब इसे कवर करके हम पाँच मिनट के लिए रख दिए थे। देख सकते हैं इसमें हल्का सा घी रिलीज़ हो गया है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें मावा डाल देंगे जो हमने निकाल के रख दिए थे। पूरा अच्छे से खोल खोल के डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसे हमें ज़्यादा पकाना नहीं है मावा डाल के, बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए इसे कवर कर लेंगे ताकि सारा फ्लेवर इसमें आ जाए। अब मावा अच्छे से मिक्स हो गया है, इसे कवर करके एक मिनट के लिए रख देंगे स्लो फ्लेम पे। एक मिनट हो गया है, Suji का Halwa बनके हमारा रेडी हो गया। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे सर्विंग प्लेट में निकाल देंगे। लग रहा है ना टेम्पटिंग है, जितना दिखने में टेम्पटिंग है उससे कहीं ज़्यादा डिलीशियस भी बनता है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको हमारी सिंपल और easy recipe अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट recipe के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।